राष्ट्रीय हाथी रोग नियंत्रण पथक वर्धा उप जिला अस्पताल हिंगनघाट के तहत हाथी रोग उपदल हिंगनघाट ने एक भव्य शिविर का आयोजन किया और अंडवृद्धि रोगियों पर सर्जरी सफलतापूर्वक की।
हिंगनघाट उप जिला अस्पताल में आयोजित शिविर में हिंगनघाट तालुका में वर्तमान में पंजीकृत 27 अंडवृद्धि रोगियों में से 23 अंडवृद्धि सर्जरी सफलतापूर्वक की गई। शिविर की पूर्व तैयारी के रूप में हिंगनघाट उप टीम के कर्मचारियों ने तालुका में पंजीकृत ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में सभी अंडवृद्धि रोगियों का प्रत्यक्ष आवास का दौरा किया और उन्हें सर्जरी से गुजरने के लिए प्रोत्साहित किया। हिंगनघाट तालुका में वर्तमान में केवल चार अंडवृद्धि रोगियों की सर्जरी होनी बाकी है। उप जिला अस्पताल हिंगनघाट के चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर किशोर चाचरकर, तालुका स्वास्थ्य अधिकारी doctor Madhuri Kuchewar, surgeon doctor Ashwin Damdu, doctor Shruti Damdu, anaesthesiologist doctor Misal और डॉक्टर सात ने कोरोना की स्थिति में भी सरकार के सभी नियमों का पालन करते हुए यह शिविर लगाया। शिविर का आयोजन जिला मलेरिया एवं हाथी रोग अधिकारी डॉक्टर जयश्री थोटे के मार्गदर्शन में आयोजित किया गया था। शिविर की योजना राष्ट्रीय हाथी रोग नियंत्रण अनुमंडल हिंगनघाट के स्वास्थ्य सहायक तुमडे, स्वास्थ्य कार्यकर्ता उमेश मेश्राम कुमरे, राम मेश्राम, रोशन सावलीकर, सचिन खंडाल, सुभाष वाड़गे ने शिविर की सफलता के लिए अथक परिश्रम किया। शिविर का आयोजन डॉक्टर दिलीप बरबड़, स्वास्थ्य सहायक जिला हाथी रोग नियंत्रक पथक वर्धा डॉक्टर प्रवीण चिंचोलकर, वैज्ञानिक अधिकारी doctor Pramod Kodape, doctor Yogesh Waghmare, doctor Wankhede, doctor Kshitij Jhade, अधीक्षक श्यामल मून, परिचारक प्रणय, स्वर्णा झोड़, मोनिका उगाड़े और अन्य कर्मचारियों द्वारा विशेष सहयोग प्रदान किया गया। शिविर का समापन रोगियों के व्यक्तिगत दौरे और हाथी पाव के बारे में विस्तृत जानकारी के साथ हुआ। हिंगनघाट से कैमरामैन योगेश लखोटे के साथ रवि यनौरकर की रिपोर्ट।